स्टूडेंट्स, मैं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem YouTube channel के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्व के विद्यार्थियों के लिए UP Board Exam 2022 के लिए इंग्लिश का मॉडल पेपर लेकर आया हूं। तो इस मॉडल पेपर को जो है मैं आपको अच्छे से शो कर दूं, उससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो उसे ज़रूर ज्वाइन कर लें। और साथ ही साथ अगर आप इंग्लिश का अच्छा से तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे Mobile Application Knowledgebeem को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो देख सकते हैं पेपर का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। पेपर में सबसे पहले आपको अपना अनुक्रमांक फिलअप करना है, उसके बाद नाम, उसके बाद पेपर का कुछ कोडिंग है सन 2022 के लिए। देख सकते हैं इंग्लिश का मॉडल पेपर है कक्षा ट्वेल्व के विद्यार्थियों के लिए। टोटल पूर्णांक जो है आपका हंड्रेड है और समय आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट दिया गया, जिसमें से स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए निर्धारित है। यहाँ पर निर्देश आपको देखने को मिल रहा है कि क्वेश्चन पेपर जो है वह चार सेक्शन में है, section A, section B, section C और सेक्शन डी में। और दूसरा निर्देश है कि सारे सेक्शंस करने आपको अनिवार्य हैं। इसके बाद सेक्शन ए जिसमें कि रीडिंग से संबंधित क्वेश्चन है, इसमें क्वेश्चन नंबर जो पहला है उसमें आपको एक अनसीन पैसेज देखने को मिल रहा है। इस अनसीन पैसेज को आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद जो इस अनसीन पैसेज के नीचे क्वेश्चन पूछे जाएंगे उन प्रश्नों का आपको उत्तर लिखना होगा। तो हो सकता है कि आपको यह अनसीन पैसेज जो है पैराग्राफ के रूप में देखने को मिले। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी बड़ा जो है यह पैसेज है जो कि पैराग्राफ के रूप में है। तो अगर आपको पैराग्राफ के रूप में मिलेगा तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि इसे पढ़ने में थोड़ा सा टाइम स्पेंड होगा। तो इस तरह से है जो आपका पैसेज दिया गया है और इस पैसेज से संबंधित नीचे आपको प्रश्न भी दिखाई देगा, जिनका उत्तर आपको इसी पैसेज के आधार पर देना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन जो है पूछा गया है, तो ए करके, बी करके, सी करके यहाँ पर देख सकते हैं तीन क्वेश्चन है। और भी क्वेश्चन जो है नीचे है, मैं उसको भी दिखा देता हूँ आपको, तो आप लोग जो है अच्छे से समझ लें कि किस तरह से क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं डी और ई वाला जो है क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं जो है दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो दूसरा जो क्वेश्चन है वह सेक्शन बी में आएगा, जिसमें कि राइटिंग से संबंधित आपको क्वेश्चन दिखाई देगा। तो क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है कि एक आर्टिकल लिखिए सौ से लगभग डेढ़ सौ शब्दों के बीच, और यहाँ पर ए बी सी करके तीन आपको टॉपिक दिया है आर्टिकल लिखने के लिए। दस नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस टॉपिक पर जो है हमारे चैनल पे वीडियो है, आप जाकर ज़रूर देखें प्लेलिस्ट में जाकर। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, करा कि write a letter to the editor of a local newspaper, यानी लेटर राइटिंग से संबंधित आपका क्वेश्चन है, यह भी दस नंबर का है। तो देख लीजिए किस तरह से आपको लेटर राइटिंग लिखना है। तो इस टॉपिक पर भी वीडियो है हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हैं, नहीं तो मैं आने वाले दिनों में आपके लिए जो है फिर से रेडी करा दूंगा।
इसके बाद आपका सेक्शन सी स्टार्ट हो रहा है, जिसमें कि ग्रामर से संबंधित आपको क्वेश्चन दिखाई देगा। इसमें आपको पाँच बहुविकल्पी प्रश्न दिखाई देगा और पाँच आपको लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ए करके आपका क्वेश्चन है that is difficult to believe is called, जिसको कि विश्वास करना मुश्किल होता है उसे कहा जाता है। बहुत ही सरल है, देख सकते हैं। तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का भी प्रिपरेशन हमारे चैनल पे कराया गया है। उसके बाद बी वाला है the phrase to and fro means, इसका मतलब क्या होता है, यह भी बहुत ही सरल है, तो जाकर हमारे चैनल से आप तैयारी कर सकते हैं। मैं आंसर इसलिए आपको नहीं बता रहा हूँ ताकि आप इस मॉडल पेपर से अपनी जो प्रिपरेशन है वह चेक कर सके। इसके बाद सी है the synonyms of confess is, यानी कॉन्फेस का पर्यायवाची शब्द क्या है यह आपको बताना है। इसके बाद डी वाला है one should do his duty, इसमें आपको कहाँ पर सेंटेंस में एरर दिखाई दे रहा है वह बताना है। इसके बाद आपका ई वाला क्वेश्चन है the antonym of compare is, यानी कंपेयर का विलोम शब्द क्या है, आपको सही विकल्प का इसमें चुनाव करना है। इसके बाद आपका पांचवा का ए जो है वह क्वेश्चन आपको देखने को मिला कि आपको पहला दूसरा करके दो डायरेक्ट नरेशन दिया गया जिसमें से किसी एक को आपको इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करना है। और बी वाले में आपका सिंथेसिस से संबंधित क्वेश्चन है, इसमें पहला दूसरा करके दो क्वेश्चन पूछा गया जिसमें से एक क्वेश्चन को आपको सॉल्यूशन के साथ लिखना है। तो इसमें जैसा ब्रेकेस्ट में निर्देश दिया गया वैसा आपको कंबाइन करना है, ठीक है। तो इस टॉपिक पर भी कंप्लीट हमारे चैनल पे वीडियो अवेलेबल है, आप जाकर जरूर देखें। इसके बाद जो आपका सी वाला क्वेश्चन है, इसमें पहला दूसरा करके दो आपको ट्रांसफॉर्मेशन से संबंधित क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, जैसा ब्रेकेस्ट में आपका दिया गया निर्देश उसी में आपको जो है इसे चेंज करना है, ठीक है। इसके बाद डी वाला जो है आपका सिंटेक्स से है, इसमें आपको पहला दूसरा करके दो वाक्य दिया जिसमें से एक वाक्य को आपको करेक्ट करके लिखना है। तो इन सारे टॉपिक्स पर हमारे चैनल पे वीडियो अवेलेबल है। इसके बाद ई वाला जो क्वेश्चन है ये आपका होमोफोन से है, इसमें से किसी एक पेयर का आपको जो है अपने वाक्य में प्रयोग करना है ताकि इसकी जो मीनिंग है क्लियर हो जाए। तो दोनों में से पहला दूसरा करके दो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है आपको होमोफोन, तो इसमें से केवल एक पेयर का ही आपको जो है वाक्य में प्रयोग करना है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, इसमें आपको हिंदी से एक हिंदी में एक पैसेज दिखाई देगा जिसे आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो सेवन है वह सेक्शन डी, जिसमें कि लिटरेचर अर्थात इंग्लिश टेक्स्ट बुक से संबंधित आपको क्वेश्चन दिखाई देगा। तो इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको देख सकते हैं ए बी करके दो प्रश्न दिखाई दे रहा है, जिसमें कि और और करके दो प्रश्न और पूछा गया है। तो इसमें से आपको दो प्रश्नों का उत्तर लिखना है। और इंग्लिश टेक्स्ट बुक के प्रिपरेशन के लिए हमारा मोबाइल एप्लीकेशन Knowledgebeem काफ़ी अच्छा है, एक बार आप जरूर उसे विजिट करें। तो इसमें से केवल दो ही प्रश्नों का उत्तर लिखना है और करके कुल मिलाकर चार प्रश्न हैं, दो प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है, ठीक है। एक ठो क्वेश्चन का आंसर ए से और एक क्वेश्चन का आंसर बी से आपको लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट में जो है आपका सात नंबर का जो है क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसमें ए बी करके दो आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, जिसमें से किसी एक क्वेश्चन का आंसर लगभग आपको अस्सी शब्दों में लिखना है और यह जो है आपका इंग्लिश प्रोज से ही संबंधित क्वेश्चन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको एक स्टेंजा देखने को मिल रहा है। इस स्टेंजा को आपको पढ़ने के बाद नीचे जो प्रश्न पूछे गए हैं ए बी सी करके उनका आपको उत्तर जो है लिखना। तो स्टेंजा का जो प्रिपरेशन है वह भी हमारे चैनल पे कराया गया है, आप ज़रूर जाकर देखें या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे भी जाकर देख सकते हैं।
इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो टेन है, इसमें आपको ए बी सी करके तीन पोएम दिखाई दे रहा है, जिनमें से किसी एक पोएम पर आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है। तो हमारे चैनल पे और हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर इन तीनों टॉपिक पर जो है, यानी तीनों पोएम पर आपको आर्टिकल सॉरी सेंट्रल आइडिया देखने को मिल जाएगा। तो आप जरूर जाकर देखें, काफ़ी सिंपल वर्ड्स में मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन में आप देख सकते हैं कि ए बी करके दो क्वेश्चन पूछा गया है। ए में आपको अथवा करके भी एक प्रश्न देखने को मिल रहा है, तो इसमें से केवल एक प्रश्न का उत्तर लिखना है। या आपका क्वेश्चन जो है इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है, बी वाले में भी आपको अथवा करके एक प्रश्न दिखाई दे रहा है, तो इसमें से भी किसी एक का आपको उत्तर लिखना है। यह भी आपके जो है इंग्लिश सप्लीमेंट्री से ही है। इसका क्वेश्चन नंबर जो बारह है, यह आपका जो है इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है। इसमें आपको ये भी करके दो प्रश्न दिखाई दे रहा है, जिसमें से केवल एक प्रश्न का उत्तर आपको लगभग अस्सी शब्दों में लिखना है। तो इस टॉपिक पर भी हमारे चैनल पे वीडियो है और हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे भी अवेलेबल है, जाकर आप देख सकते हैं और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, यह था कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए UP Board Exam 2022 के लिए इंग्लिश का मॉडल पेपर, जिसे मैंने आपको शो किया। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.